क्या आपने कभी मिक्सर पर मोमबत्ती लगाकर अपने ढेरों पैसे बचाए हैं? अगर नहीं तो आज मैं आप सभी के साथ कुछ ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करूंगी जिससे आप दिवाली के बेकार बचे हुए सामानों से, जैसे दिया मोमबत्ती से, आप अपने ढेरों पैसे बचा सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे कुछ दिए लिए हैं। इसको मैंने अच्छे तरीके से गर्म पानी और डिटर्जेंट से धो करके इसका सारा पानी सुखा लिया है। सबसे पहले ट्रिक के लिए मैंने यहाँ पे एक दिया लिया है। इसको हम गैस पर अच्छे तरीके से गर्म करेंगे। आप इसको आग में भी गर्म कर सकते हैं। जब ये अच्छे से गर्म हो जाएगा उसके बाद अगर आप चाय बना रहे हैं तो चाय में एक बार आप इन दियों को डाल दीजिए। उसके बाद देखिए कि हमारी चाय का टेस्ट कितना ज़्यादा बढ़ जाता है। एक बार आप इस ट्रिक को ज़रूर ट्राई करिएगा, इससे आपका चाय जो है वो दोगुना स्वाद वाला हो जाएगा, क्योंकि मैंने खुद इस तरीके को ट्राई किया है। दूसरे ट्रिक के लिए मैंने यहाँ पे एक दिया फिर से ले लिया है और अभी हम गैस को चालू नहीं करेंगे। इसमें हम थोड़ा सा अजवाइन और थोड़ी सी हल्दी डाल करके गैस को चालू कर देंगे और एकदम मीडियम आंच पर गैस पर इसको अच्छे तरीके से हमें भुनना है। जब ये एकदम अच्छे तरीके से भुन जाएगा गैस को हम बंद कर देंगे और इसको एकदम ठंडा होने देंगे। और इसका इस्तेमाल आप अपने दांतों के लिए कर सकते हैं, जिसके दांतों में पीलापन है या दांतों में पायरिया है। इसका पेस्ट बना करके आप इसको रात को सोने से पहले मालिश करिए, आपका पायरिया एकदम अच्छे से ठीक हो जाएगा। अगली ट्रिक के लिए मैंने यहाँ पे दो दिया लिया है और एक कपड़े में इसको इस तरीके से रख करके इसको हम तोड़ लेते हैं। आप इसको बिना फोल्ड किए भी तोड़ सकते हैं, तो जैसे आपको सुविधा हो उस तरीके से आप इन दियों को पहले अच्छे तरीके से एकदम तोड़ लीजिएगा। जितना बारीक आप इसको कर सकते हैं उतना बारीक आप इसको कर लीजिएगा। तो ये देखिए मैंने इनको कुछ इस तरीके से तोड़ लिया है। अब मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक मिक्सी जार और मिक्सी जार में सभी दिए के टुकड़ों को हम डाल करके इसको अच्छे तरीके से पीसना है। इसको हमें एकदम रोक रोक के पल्स मोड पे पीसना है, ये नहीं कि लगा कर डाल करके एकदम लगातार पीस लें। ऐसा करने से क्या होगा, आपके मिक्सी के जार की जो धार है ये अच्छे तरीके से एकदम शार्प हो जाएगी और ये एकदम पीसने लायक तैयार हो जाएगा अगर आपकी धार मुड़ गई है तो। अगली ट्रिक के लिए अगर आपके भी घर में दिवाली पे बचे हुए इस तरीके के मोमबत्ती के टुकड़े हैं तो इनको पहले आप एक जगह इकट्ठा कर लीजिए। उसके बाद मैंने यहाँ पे एक तड़का पैन लिया है और उसमें हम इसको डाल करके पहले अच्छे से पिघला लेंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पे दो दिया लिया है और एक एक बाती हम दोनों दिए में रख देंगे इस तरीके से। उसके बाद ये जो हमने मोमबत्ती को पिघलाया है उसको हम इसमें डाल देंगे और दोनों दियों में जितने दिए में आप इसको बनाना चाहते हैं, जितनी क्वांटिटी में आपके यहाँ मोमबत्ती का है उस हिसाब से आप बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे आपको दो दियों में बना करके दिखाया है और ये लीजिए हमारे वेस्ट मोमबत्ती से बहुत ही अच्छी मोमबत्ती बन करके तैयार हो गई है। इन दियों को आप रख दीजिए, जब भी आपके घर में लाइट ना हो या फिर आपको मोमबत्ती की ज़रूरत हो, आप इन दियों का इस्तेमाल करके आप अपने घर का काम आसान कर सकते हैं। तो है ना बहुत ही यूज़फुल ट्रिक। अगली ट्रिक के लिए मैंने यहाँ पे फिर से मोमबत्ती ले लिया है। ये कलरफुल मोमबत्ती है इसलिए इनको मैंने एक जगह इकट्ठा कर लिया है।
आपके भी घर में इसी तरीके से मोमबत्ती के टुकड़े बचते होंगे। तो वापस से हम तड़का पैन में इसको अच्छे तरीके से पिघला लेते हैं। आप किसी भी बर्तन में इसको पिघला सकते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे एक लाइटर लिया है और एल्यूमिनियम फॉइल लिया है। लाइटर पे अच्छे तरीके से एल्यूमिनियम फॉइल को हम लपेट लेंगे। बहुत ही आराम से इसको एकदम टाइटली रोल करना है और रोल करने के बाद इसको अच्छे तरीके से हमें चिपका देना है। और जो पीछे वाला पार्ट है उसको भी हमें मोड़ करके इसको अच्छे तरीके से एकदम चिपका लेना है ताकि इसमें कोई भी होल ना हो और ये कहीं से भी खुला ना रहे। एकदम हाथों से अच्छे से दबाते हुए हमें इसको करना है और उसके बाद हमें लाइटर को निकाल लेना है, इसमें अलग कर लेना है। तो आप देख सकते हैं मैंने इसको बहुत अच्छे से पिघला लिया, कर लिया है और ये बहुत ही अच्छे शेप का हमारा मोमबत्ती वाला स्टैंड बन के तैयार हो गया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे एक बाती ली है और बाती को हम इसमें डाल देते हैं और ये जो हमने मोमबत्ती पिघलाई हुई थी उसको फटाफट से हम इसमें डाल देते हैं और उसके बाद इसको हम साइड में रख देते हैं ताकि ये अच्छे तरीके से ठंडा हो जाए और ये जम जाए। और ये देखिए हमारे ये जो बाती वाला स्टैंड था ये अच्छे तरीके से ठंडा हो गया है और ये काफ़ी अच्छे से जम भी गया है। तो चलिए सारी बाती को हम इसको निकाल करके पन्नी को पहले अलग कर लेते हैं। तो सारा एल्यूमिनियम फॉइल मैंने निकाल लिया है और आप देख सकते हैं हमारे घर में जो बची हुई मोमबत्ती थी उससे मैंने फिर से एक मोमबत्ती तैयार कर ली है। इसका इस्तेमाल भी आप जब भी मोमबत्ती का इस्तेमाल करते हैं वैसे आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, बस आप, आप इसको पूजा में यूज़ नहीं कर सकते हैं। तो I hope friends आप सभी को मेरे आज के टिप्स एंड ट्रिक्स पसंद आई हो। आप लोगों को इसमें मेरा कौन सा टिप्स पसंद आया मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।